हेलो एंड वालकम बैक टू मैंचला मैं आपका दोश्चिवान फिर से लेके आचुका हूँ एक नहीं तड़क्ती बड़क्ती वीडियो इस वीडियो को देखने के बाद कुछ लोग बोलेंगे तो बिना किसी देरी की हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ कि ऐसी पक्चोदी करने से इक्जैक्ली पे मिलता क्या है क्या शॉपिंग मौल वाले स्पेशल डिसकाउंट देते हैं कि ऐसी हरकते करने से बहुत साही क्या बात है सरकार ने ऐसी ही पक्चोदी करने के लिए तो यह स्कूल कॉलेज़स खोल के रखे हुए कि लोगडे आए और ऐसे ही पक्चोदी सीखे नई मुझे यह समझ मनी आ रहा है कि यह लोगडा ऐसी पक्चोदी करके ऐसे पोस मारके दिखाना क्या चाहता है क्या बात है नई बहुत साही अगर तुमको भी ऐसे सोशल मीडिया में वाराल होना है तो ऐसे ही ट्रांस्फोर्मेशन तो कनना ही होता है बाकी दुनिया भाड़ में जाए हमको क्या लेना देना है हम तो साले बैंचो ऐसे ही ट्रांस्फोर्मेशन करेंगे अबे क्या बक्चोदी चले यह मतब एक ही वीडियो में इतने सारे साउंड डाल दिया है कि साला कुछ समझी नहीं आ रहा है दिमाग और अलग खराब हुआ जा रहा है अबे बैंचोद की इस चूदिया ने इस वीडियो के स्क्रिप लिखी है मतब यार बक्चोदी की भी हथ होती है नहीं तुम लोग मुझे यह बताओ कि अगर इस वीडियो में तुम लोगों को कुछ भी समझ में आ रहा है तो भाई यार कमेंट कर देना दल ले जा रहे हो ये नहीं कि कुछ कर लू क्या खुछ कुछी कर लू तेरे बाप ने जो मोटर सैकल दी हो पेट्रोल से चलती है चले दर अबे विकारी मतब तुझे तेरे ससुन ने बाइक भी दे दी और तू साले को उसमें पेट्रोल भी नी ड़लवा सकता भाई यार ऐसी स्क्रिप्ट कौन लिखता है देखो यार तुम लोग इस वीडियो को बिल्कुल भी सीरियस मत ले ना क्योंकि ये लोग ना एक कल्पनी क्रह से आई हुए लोग है पापा ये बुड़ा मेरे बीच में बहुत बोलता है मेरे पापा को बुड़ा कह रहा है मैडम निली जानती है ना मेरी कोपड़ी है टीली ज्यादा बोलेगी तो यहीं छोड़ जाँगा मैंने बोला था ना कि ये लोग इस गरे के हाई नहीं है साले को हमारे घर में ऐसा नहीं होता इतना बोल देते ना तो अभी तक जूते डंडे से सूट दिये जाते आपको दमाजी बच्चों को अच्छे संसकार दीजिए वरना ये हर जगा खुद तो बेजज़त होंगे ही साथ में आपको भी बेज़ज़त कराएंगे इस दुनिया में क्या इतने अच्छे लोग भी होते हैं क्या कि इतना सब कुछ होने के बाद भी बन्दा इतने प्यार से समझा रहा है जगा खुद तो बेज़ज़त होंगे ही साथ में आपको भी बेज़ज़त कराएंगे जो माबाप अपने बच्चों को अच्छे संसकार नहीं देते वो माबाप नहीं बच्चों के दुश्मन होते हैं अबे हमारे याजी बक्चो दिनी होती पहले डंडे और जूते तो सूर दी जाते फिर पूसते समझ में आया कि नहीं कि और समझाए बस बहुत हो गया मैं तुम लोगों को इस से जादा और बक्चो दिनी दिखा सकता अगर तुम लोगों को इस वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमन जरूर करना मिलते हैं नेक्स वीडियो में